नमस्कार, KNOCKINGNEWS डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। सायरस मिस्त्री का निधन हो गया है, सब जगह खबर छप रही है, श्रद्धांजलियां दी जा रही हैं और लोग याद कर रहे हैं कि सायरस मिस्त्री कैसे आदमी थे, उन्होंने क्या किया, कितनी कम उम्र में वो टाटा के चेयरमैन बन गए थे और बहुत सारी बातें। असल मुद्दे पे बात नहीं हो रही है। सायरस मिस्त्री सड़क पे कैसे मारे जाते हैं, इसके बहुत सारे कारण सामने आ रहे हैं, लेकिन उन कारणों से भी ज़्यादा अहम बहुत सारी बड़ी चीज़ें हैं। 1,56,000, अगर मेरी जानकारी सही है, हर साल लोग मारे जाते हैं दिल-, देश में सड़क हादसों में, और सायरस मिस्त्री उनमें से एक हैं। आखिर सायरस मिस्त्री जिन वजहों से मारे जाते हैं वो मज-, वजहें हमारे देश में क्यों हैं, किस वजह से हैं, क्यों लोग मारे जा रहे हैं, और सायरस मिस्त्री जो मारे गए हैं वो उसके पीछे कौन जिम्मेदार है, उसके पीछे क्या भारत का एलीट जिम्मेदार है, भारत के बड़े लोग जिम्मेदार हैं, भारत की सरकार जिम्मेदार है और उसका एलीट के प्रति उदार रवैया जिम्मेदार है। आज इस पे बात करेंगे, कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं अभी हाजिर होता हूँ। पहले संक्षेप में खबर बता देता हूँ कि गुजरात में जो है वो सायरस मिस्त्री एक पवित्र मंदिर में दर्शन करने के लिए गए हुए थे। ये, अ, मंदिर जो है वो पारसियों का बड़ा पवित्र मंदिर है और ये ईरान से, फारस उस वक़्त था, 1742 में एक अग्नि लाई गई थी। वो अग्नि वहाँ अभी तक प्रज्वलित हो रही है, वो पवित्र अग्नि। उस पगड़ी, उस, उस स्थल को पारसियों का सबसे बड़ा तीर्थ स्थल माना जाता है और इस मंदिर को उदवाड़ा गुजरात में बनाया गया है और बलशाह ज़िले का ये तटीय नगर है, बलसाड़ का, माफ़ कीजिएगा। और यहाँ पारसी समुदाय का जो, जो मंदिर है इसको देखने के लिए पूरे देश से लोग आते हैं और इसे पारसियों का फायर टेम्पल कहा जाता है। कुछ लोग इसे अताश बहराम या ईरान शाह भी कहते हैं। 1290 साल से आग जल रही है, जिसका दर्शन करने लोग गए थे और वहाँ से लौट रहे थे। एक सवाल तो ये भी उठता है कि इतने पवित्र दर्शन करने के बाद में कुछ तो कृपा आनी चाहिए थी, और ये सवाल हमेशा रहेगा, हर जगह रहेगा, हर धर्म के मामले में रहेगा और हर ईश्वर मूर्त हो या अमूर्त हो उसके मामले में रहेगा कि जब मनुष्य इतना सब करता है, आपके दिखाए रास्ते पर चलता है, तो उसके साथ ऐसा क्यों होता है। अब हम इस पूरे मामले को समझें कि जब वहाँ से वो लौट के आ रहे थे ये जो चार लोग थे, जिसमें से दो लोगों का निधन हो गया जो पीछे बैठे हुए थे, आगे एक लेडी डॉक्टर थी और एक उनके हस्बैंड थे। ये सारे चारों लोग जो है ये एक ही समुदाय के थे और चूँकि धर्म लाभ के लिए किए गए थे, साढ़े छः सौ किलोमीटर के करीब सड़क मार्ग से इन्होंने रास्ता तय किया, दर्शन किए, लौट रहे थे। और पालघर एक जगह, पालघर काफ़ी प्रसिद्ध है एक और कारण से, एक साधु की वहाँ पे कुछ साधुओं की हत्या हो गई थी पालघर में, और वो हत्या ऐसे हुई थी कि बहुत सारे व्हाट्सएप पे वायरल मैसेज घूमते रहते थे कि पालघर में साधु जो बच्चा चोरी करने के लिए लोग घूम रहे हैं, बच्चा चोरी करने के लिए घूम रहे हैं। कभी फ़ोटो आते थे कि बच्चों की किडनी निकाल लेते हैं, आजकल भी गाहे बगाहे आ जाता है। और सावधान अपने बच्चों को संभालें। उसके कारण क्या होता है, गांव में अति सक्रिय लोगों ने पहरा देना शुरू कर दिया, क्योंकि कुछ व्हाट्सएप पे खबरें आई, कुछ उस पर चर्चा हुई, एक माहौल बन गया। उस वक्त देश में करीब डेढ़ सौ के करीब लोग पूरे भारत में अलग अलग घटनाओं में सिर्फ बच्चा चोरी के शक में मारे गए थे, जो बच्चा चोरी करने नहीं आए थे, सिर्फ इस अफवाह के कारण। और आप इससे अंदाज़ लगा लीजिए सोशल मीडिया कितना नुकसान पहुंचा सकता है। और उन्हें मारने वाले उनके ही धर्म के थे, लेकिन पहले ये अफवाह उड़ाई गई कि साधुओं की हत्या दूसरे समुदाय के लोगों ने की है, और वो आज तक लोग दोहराते आ रहे हैं, भूल गए हैं वो। आज भी मैं कहीं पढ़ रहा था पालघर की घटना को, कोई विद्वान व्यक्ति जिक्र कर रहे थे, बगैर उस जांच रिपोर्ट को पढ़े, बगैर गिरफ्तार किए गए लोगों के नाम जाने, बगैर कुछ जाने। खैर, तो ये वो पालघर है जहाँ से ये गुजर रहे थे। एक पुल था, उस पुल पे इनकी गाड़ी जो है जा रही थी और इनकी गाड़ी स्पीड से बाईं तरफ से ओवरटेक करती है। अब अचानक या तो सामने वाली गाड़ी में कोई हरकत हुई जिसके कारण इन्होंने जल्दी से गाड़ी काटी अपनी बाईं तरफ, या कोई मिसजजमेंट हो गया, क्या हुआ, गाड़ी जाके जो पुल होता है, पुल के किनारे जो आपने देखा कि मुंडेर जैसी बनी होती है ताकि पुल से कोई नीचे नदी में ना गिर जाए, हर पुल के दोनों तरफ होती है, वो थी, उसको साइड से भी बंद कर दिया गया था। तो वो एक चौकोर टाइप की एक बाउंड्री वॉल थी जिसमें जाके गाड़ी तेज़ी से टकराई, जिसको लोग कह रहे हैं डिवाइडर। डिवाइडर आमतौर पे शहर के, सड़क के बीच में होता है। ये गाड़ी टकराई आगे से और आगे का आधा हिस्सा गाड़ी का बोनेट के आगे वाला तबाह हो गया। आगे की जो दोनों सवारियां बैठी हुई थी वो बच गईं, लेकिन पीछे वालों की मौत हो गई। मौत हो जाती है। क्यों होती है पीछे वालों की मौत, ये आज हमारे सोचने का विषय है। जिस गाड़ी में वो ट्रैवल कर रहे थे वो दुनिया की टॉप सेफ्टी फीचर्स उसके अंदर थे, दुनिया के टॉप सेफ्टी फीचर। सबसे बड़ा होती है five star rating, five star rating safety के लिए इस गाड़ी को मिली हुई थी। इसमें सात, सात इसके अंदर बैग लगे हुए थे जो फट जाते हैं, जिसके अंदर विस्फोटक लगा होता है, वो तेज़ी से फटते हैं और आपकी सुरक्षा करते हैं दुर्घटना की स्थिति में।
एयरबैग जिनको हम कहते हैं, वो सात एयरबैग इस गाड़ी में लगे हुए थे। गडकरी जी कह रहे हैं कि मैं छः एयरबैग लगवाऊंगा और कार कंपनियों पर दबाव बना रहे हैं और उनका कहना यह है कि आने वाले 2030 तक मैं ये जो दुर्घटना है इनको आधी कर दूंगा। अब इसमें तो लगे थे सात एयरबैग और इसमें सात एयरबैग जो है ये कोई छोटी मोटी कंपनी तो थी नहीं, काम चलाओ वाली खटारा, जैसे वो एक बार एक लोगन रेनॉल्ट आई थी, रेनो की लोगन आई थी उस टाइप की गाड़ी अच्छी थी। बयासी लाख रुपए की ये गाड़ी थी जिसमें वो लोग सफ़र कर रहे थे। उस बयासी लाख रुपए की गाड़ी के अंदर किसी आदमी की मौत हो जाती है और जिसने टॉप सेफ्टी के लिए मोटा पैसा दिया कंपनी को, वो सेफ्टी काम नहीं करती है। तो पहला सवाल तो ये उठता है कि मर्सिडीज जैसी बड़ी कंपनी की गाड़ी की क्वालिटी का हाल देखिए। ये कोई वैनिटी मिरर नहीं था कि मुड़ गया, या ये कोई आ, ये भी नहीं था कि सीट थी थोड़ा सा हिल रही थी, ये ऐसा भी नहीं था कि पहिया हल्की फुल्की आवाज़ करने लगा था। ये सेफ्टी का मसला था। पूरी लाइफ में गाड़ी की एयरबैग कभी-कभी काम आते हैं, एक बार लाइफ में काम आते हैं। ज़्यादातर गाड़ियों में लगे रहते हैं और लगे लगे ही गाड़ी ख़त्म हो जाती है, सेफ्टी बैग का इस्तेमाल नहीं होता है। और एयरबैग जब मौका आए तब काम ना दे तो उसका आप क्या करेंगे? तो ये बहुत बड़ा फेलियर है मर्सिडीज जैसी कंपनी का, जिस पे बात नहीं हो रही है। इसको विज्ञापन मिलता है, उसका बड़ा विज्ञापन चिकने पन्ने पे खूबसूरत फोटो के साथ आता है। दूसरा एक मसला और कि भारत में ये महंगी और ख़तरनाक गाड़ियाँ क्यों बिक रही हैं और इन गाड़ियों को लेकर किसी भी तरह का कोई भी सवाल क्यों नहीं उठता है। इस गाड़ी की रफ्तार आप जानते हैं कितनी थी? ये गाड़ी सात दशमलव नौ सेकंड में ज़ीरो से सौ की रफ्तार पर पहुंच जाती थी। आठ सेकंड में हंड्रेड की स्पीड। क्यों चाहिए हमको इतनी तेज पिकअप वाली गाड़ी, इसकी क्या ज़रूरत है? कोई एक कारण बताइए। भारत में क्या इस तरह के पिकअप वाली सड़कें मौजूद हैं जो एक्सप्रेसवे बने हुए हैं? क्या उन पे इतनी रफ्तार से चलाने की ज़रूरत है? हर एक्सप्रेसवे पे सौ की लिमिट है, स्पीड लिमिट सौ से ऊपर आप चला नहीं सकते हैं। तो गाड़ी तीन सौ की रफ्तार के लिए क्यों बननी चाहिए? भाई डेढ़ सौ की बना लो, एक सौ साठ की बना लो, तीन सौ की रफ्तार वाली गाड़ी क्यों होगी?
सिर्फ इसलिए कि कुछ अमीर लोग 82 लाख रुपए, 1 करोड़ रुपए, 2 करोड़ रुपए, 4 करोड़ रुपए देकर एक ऐसी सुपर हैवी मशीन खरीदते हैं जिसमें वो अपनी रईसी झाड़ सकें। और भारत में एक बात बताइए कि जो आप टेंपो चलाते हैं, दिल्ली में जो बस चलती है उसके अंदर स्पीड रेगुलेटर लगा देते हैं कि भाई ये स्पीड रेगुलेटर है, इससे ज़्यादा आपकी गाड़ी चल नहीं पाएगी। ऑटो में और टैक्सी में भी आप स्पीड रेगुलेटर लगा देते हैं कि इससे ज़्यादा तेज़ नहीं चलना चाहिए। भाई साहब, जो टैक्सी में किराए पे बैठा हुआ है Passenger, सिर्फ उसी की लाइफ होती है। जो आदमी अपनी गाड़ी खरीद के जा रहा है उसकी लाइफ नहीं होती है। और भारत के अमीर जो लोग हैं, जो इस तरह के उड़न ताबूत खरीद रहे हैं, उनकी कोई लाइफ नहीं होती है। तो कौन इस देश में इस तरह की गाड़ियों को अलाउ करता है और क्यों करता है, ये सोचना पड़ेगा। मुझे जो समझ में आता है वही समझ में आता है कि चूंकि ये चीज़ें बड़े-बड़े लोग इस्तेमाल करते हैं जिनके पास अरबों रुपया है, और इस देश को सरकार भी इस देश की बड़े-बड़े लोग चलाते हैं, इस देश की नीतियों में भी बड़े-बड़े लोगों का हाथ होता है। तो जो बड़े-बड़े लोग होते हैं उनके बड़े-बड़े शौक होते हैं और उनके बड़े-बड़े शौक के लिए दूसरों के जीवन से खेला जाता है। आज सायरस मिस्त्री का निधन हुआ है, जरा पता कीजिएगा, गूगल करिएगा, ये होमवर्क है। कितने लोग तेज़ रफ्तार से मारे जाते हैं, क्यों तेज़ रफ्तार की गाड़ियां हैं? जब स्पीड लिमिट है तो गाड़ी की लिमिट क्यों नहीं है? इस रफ्तार से गाड़ी आप चला रहे होते हैं, अंधाधुंध उड़ रहे होते हैं और आपको गाड़ी के अंदर एहसास भी नहीं होता। जब आप 230, 240, 250 की रफ्तार से गाड़ी चला रहे होते हैं, अंदर आपको नहीं लगता गाड़ी मेरी इतनी तेज़ चल रही है। और इसीलिए आज सायरस मिस्त्री मारे गए हैं तो चर्चा हो रही है। कभी कोई खान किसी फुटपाथ पे गाड़ी चढ़ा देता है, कभी कोई बीएमडब्ल्यू वाला इस देश के नेवी चीफ का पोता किसी को उड़ा देता है, कभी कहीं आप सुनते हैं, कभी कहीं आप सुनते हैं। इस तरह के पचासों मामले हो चुके हैं। तेज़ रफ्तार गाड़ियों पे उसके बावजूद रोक नहीं लगती है। क्यों नहीं लगती है? क्योंकि मंत्री के बेटे को वो गाड़ियां चलानी है। सुपर बाइक आई है, सुपर बाइक 4-4 5-5 लाख रुपए की बाइक बिक रही हैं। क्यों बिक रही हैं? टशन में बिक रही हैं, झाड़ना है। 10 लाख की बाइक, 20 लाख की बाइक। और भोपाल में खड़े होकर आम आदमी अगर वो बाइक लेके निकलता तो पुलिस उसका चालान करती। पता नहीं कितनी बाइक मध्य प्रदेश में उन्होंने जब्त कर ली। बिक क्यों रही हैं? कभी चले जाना दिल्ली में आप, 1 फुट बाहर भी अगर होंगे ना, 1 फुट के 6 इंची स्टॉप लाइन होती है लाल बत्ती पे, पुलिस वाला चालान काट जाएगा। हज़ारों रुपए के चालान कर दिए। हर आदमी को इस देश में सरकार खुद ही लूट रही है चालान के नाम पे। गडकरी साहब जब लेके आए थे नया कानून, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, एक्सीडेंट रुक जाएंगे, उल्लंघन रुक जाएगा, ये सब कहा गया था। आज मुझे बता दीजिए कितने उल्लंघन रुक गए, कितने एक्सीडेंट रुक गए। सिर्फ सरकार की कमाई बढ़ गई, सरकार का खजाना बढ़ गया, जो किसी और के काम आता है, हमारे तो आता नहीं।
तो ये है स्थिति और इस देश में ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री पे कहीं तो रोक लगानी पड़ेगी। याद कीजिए, इस देश में हज़ार सीसी से ऊपर की गाड़ी राजीव गांधी के ज़माने तक अलाउड नहीं थी Passenger कार, हज़ार सीसी से ज़्यादा नहीं थी, चाहे वो एस्टीम होती हो या मारुति होती हो या, या आपका जो जिप्सी होती हो, सबका काम चल जाता था हज़ार सीसी के अंदर और ये देश बढ़िया से चल रहा था। नरसिंह राव जी आए, कैपिटलिस्टों के प्रिय, आते ही टाटा सिएरा, टाटा स्टेट, मर्सिडीज से कोलैबोरेशन हो गया, बड़ी-बड़ी गाड़ियां बनने लग गईं और शान झाड़ने के लिए बड़ी-बड़ी गाड़ियां बिकने लग गईं और उन बड़ी-बड़ी गाड़ियों के बहाने से मोटी कमाई होने लग गई। और उसका नतीजा क्या हुआ है? नतीजा ये हुआ है कि आपका पेट्रोल इंपोर्ट करने का खर्चा कितना ज़्यादा बढ़ गया इस देश का, विदेशी मुद्रा कितनी खर्च हो रही है ये भी देख लीजिए। तो कुल मिला के ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को भी डिसिप्लिन करने की ज़रूरत है। आप कैसे ये कर सकते हैं कि इतनी खतरनाक गाड़ी बना सकते हैं? आप बंदूक का लाइसेंस करने में तो चू-चू चपड़ चपड़ करते हैं, जिसमें कि आदमी को डेलिबरेटली ट्रिगर दबाना पड़ेगा तब कोई मरेगा। यहाँ तो आदमी अपनी लापरवाही भी कर देगा तो आदमी को मार देगा। उम्मीद करता हूँ सोचेंगे आप। मैंने सोचने के लिए आपको बहुत सारे विचार दिए हैं, कुछ विचार आपके मन में भी आते हैं, कमेंट में लिखिएगा। नमस्कार, जय हिंद।